सभी कैंडिडेट्स को मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा दोस्तों कि जब भी आप किसी एग्ज़ाम को टारगेट करते हैं कि ये एग्ज़ाम हमको क्रैक करना है तो सबसे पहले जो ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों, उस एग्ज़ाम के पैटर्न को समझ लीजिएगा, तभी जाके प्रिपरेशन की शुरुआत करिएगा। ज़्यादातर लोग जब एग्ज़ाम में कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में असफल होने का मूल जो कारण है दोस्तों, वो है कि बिना एग्ज़ाम के पैटर्न को समझे ही वो प्रिपरेशंस में लग जाते हैं। यानी ढेर सारा किताब खरीद कर लाते हैं, कोई इंस्टीट्यूशंस ज्वाइन कर लेते हैं और बस सिर्फ पढ़ना ही उनको लगता है कि इतिहास पढ़ना, jharkhand gk पढ़ना, मैथ रीजनिंग पढ़ना ही कॉम्पिटिटिव एग्जाम का प्रिपरेशन हो रहा है, जो कि बहुत गलत ट्रैक में होता है दोस्तों। ठीक है, जब भी आप किसी एग्जाम को फोकस करते हैं कि ये एग्जाम हमको तैयारी करना है, तो हमेशा उस एग्जाम के पैटर्न को समझिए, ठीक है, प्रीवियस ईयर को क्वेश्चंस को देखिए, तभी जाकर तैयारी की शुरुआत करिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज इस video में हम बात करने वाले हैं कि JPSC Exam का प्रिपरेशन कैसे करें। ठीक है, खासकर इसमें हम बताएंगे दोस्तों इसमें कि जेपीएससी में कौन-कौन से post आते हैं, खासकर जो रेगुलर बेसिस पर आते हैं उन पोस्टों के बारे में बात करेंगे। साथ ही उसमें ग्रेड पे क्या होगा, आपका age limit क्या होना चाहिए और साथ ही इसका Exam pattern किस प्रकार से होते हैं। जितने भी नए लोग सोच रहे हैं कि जेपीएससी का प्रिपरेशन करना है दोस्तों, उन सभी के लिए video बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों video देखते हैं और एक एक चीजों के बारे में बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों जान लीजिए कि जेपीएससी का जो एग्जाम होता है, Jharkhand public service exam commission, ठीक है, जेपीएससी, तो झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशंस में देखेंगे तो जो रेगुलर बेसिस पर जो वैकेंसीज आता है दोस्तों, वो आप देखेंगे इन्हीं पदों की वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगा, जो कि हर बार आ ही जाता है। ठीक है, खासकर इसमें वैकेंट post होता है। तो पहला नंबर है झारखंड प्रशासनिक सेवा, ठीक है, इसमें आपको अच्छा खासा वैकेंसीज मिलता है हर बार। ठीक है, सब अधिकारी लेवल का post है दोस्तों। ठीक है, इसमें देखेंगे यानी झारखंड प्रशासनिक सेवा की बात करें तो आप देख सकते हैं ये चौवन सौ ग्रेड पे का है, यानी गैजेटेड post होता है दोस्तों, गैजेटेड अफसर जिसको कहते हैं वो post इसमें आता है। ठीक है, तो झारखंड प्रशासनिक सेवा हो गया। दूसरा नंबर पर देख सकते हैं जो post आता है वो है झारखंड वित्त सेवा, यानी फाइनेंस सर्विस में, ये भी चौवन सौ ग्रेड पे का है, गैजेटेड। ठीक है, झारखंड शिक्षा सेवा वर्ग में देखेंगे तो ये भी है चौवन सौ ग्रेड पे का। फिर आता है झारखंड सहकारिता सेवा चौवन सौ ग्रेड पे का है। झारखंड सामाजिक सुरक्षा सेवा में देखेंगे अड़तालीस सौ ग्रेड पे का है। और झारखंड सूचना सेवा जो अड़तालीस सौ ग्रेड पे का है। और जो सातवां और ज्यादातर लोग को इन, इसी post को चाहते हैं ज्यादातर जो होते हैं वो है पुलिस सेवा। ठीक है, झारखंड पुलिस सेवा जो डीएसपी जिसको कहते हैं। ठीक है, झारखंड योजना सेवा देखेंगे अड़तालीस सौ ग्रेड पे का, यानी अगर देखा जाए तो यहाँ पे वन टू एंड थ्री तीन ऐसे post हैं जो अड़तालीस सौ ग्रेड पे का है, बाकी सब चौवन सौ ग्रेड पे का है। तो इन पदों की वैकेंसी रेगुलर बेसिस पर आते हैं। इसके अलावा और भी कुछ ऐसे post होते हैं जिसको ऐड किया जाता है जब वैकेंट रहता है तो। ठीक है, ये रहा post.
दोस्तों, अगर आप जनरल स्टडीज़ का तैयारी करना चाहते हैं तो मैं आपको जनरल स्टडीज़ के बेस्ट बुक के बारे में बताऊंगा दोस्तों, जो कि आप देख सकते हैं यह है प्रभात पब्लिकेशन का नेशनल बेस्ट सेलर एनसीईआरटी का सार संकलन। यानी आप जो भी एनसीईआरटी की किताबें पढ़ते हैं, चाहे वो इतिहास की बात हो, पॉलिटी की बात हो, ज्योग्राफी की बात हो, ये सारे किताबों का सार संकलन दोस्तों आपको इस किताब में मिल जाएगा, जो कि फुल्ली एनसीईआरटी बेस्ड पर आधारित है और ये जनरल कंपटीशन के सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही यूजफुल बुक है, जिसमें यूपीएससी देख सकते हैं, यूपीपीसीएस, बीपीएससी, जेपीएससी और एमपीपीसीएस के लिए भी ये किताब बहुत ही उपयोगी है और इसमें जनरल स्टडी के सारे टॉपिक को कवर किया गया है। यानी दोस्तों, अगर कम से कम समय में भी आप जनरल स्टडीज को तैयार करना चाहते हैं तो इस किताब से आप आसानी से कम से कम समय में जनरल स्टडीज को प्रिपेयर कर सकते हैं। और ये दोस्तों किताब दोनों ही लैंग्वेज में उपलब्ध है, यानी बाइलिंगुअल है दोस्तों, आपको हिंदी में मिल जाएगा और अगर आप इंग्लिश में चाहते हैं तो इंग्लिश में भी ये किताब आपको मिल जाएगा। किताब का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहें तो वहां से चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जेपीएससी में अगर इन post में आपको नौकरी लेना है, ठीक है, जैसे प्रशासनिक सेवा हो गया जिस, जिसको वीडियो कहते हैं, वित्त सेवा हो गया, शिक्षा में हो गया, सहकारिता में बात करें, सामाजिक सूचना, पुलिस और योजना, अगर इसमें आपको इन पदों में नौकरी चाहिए, ठीक है, गैजेटेड अफसर बनना है झारखंड में दोस्तों, तो शैक्षणिक जो योग्यता है बहुत नॉमिनल रहता है दोस्तों, यानी स्नातक पास, देख सकते हैं ग्रेजुएशन अगर आपका है झारखंड के किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से हो या झारखंड से बाहर से भी हो, बशर्ते वो मान्यता प्राप्त संस्थान होना चाहिए, ठीक है। मैंने यानी स्नातक का डिग्री मांगा गया है, जिसमें आप बीए पास है तो भी भर सकते हैं, बीएससी, बीकॉम, एमए, पीजी या फिर बी बीटेक भी किए हो, मतलब कोई भी टेक्निकल डिग्री से भी अगर ग्रेजुएशन का डिग्री है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। ये क्लियर जान लीजिए, यानी प्लेन ग्रेजुएशन दोस्तों, ठीक है, कोई ऐसा नहीं है कि 50% मार्क्स, 60% मार्क्स, कुछ नहीं। आपको अगर आ, मतलब स्नातक का डिग्री है तो आप आवेदन कर पाएंगे, यहाँ कोई परसेंटेज इशू नहीं है, ठीक है। दूसरी बात करेंगे age limit के बारे में, यानी कौन-कौन लोग इसमें भर पाएंगे। देखिए दोस्तों, इसमें कुछ ऐसे post हैं, अगर इसमें देखेंगे तो जो एज, न्यूनतम एज इसमें फिक्स है, ठीक है। खासकर बात करते हैं पुलिस सेवा में, तो पुलिस सेवा में बात करें दोस्तों तो न्यूनतम उम्र दिया है इसमें 20 वर्ष आपका होना चाहिए कम से कम न्यूनतम, ठीक है। और सूचना सेवा की बात करें तो ये है न्यूनतम एज इसमें दिया है 22 साल, बाकी जितना है सब 21 वर्ष का है, यानी न्यूनतम एज 21 इयर्स आपका होना चाहिए। ये भी 21 इयर्स, 21, ठीक है, यानी बाकी 20 अगर पुलिस सेवा और सूचना सेवा, सूचना सेवा जो है वो 22 होना चाहिए मिनिमम आपका उम्र, और पुलिस सेवा में मिनिमम जो है 20, ठीक है। और ये हो गया मिनिमम एज, और मैक्सिमम यानी आपका एज कब तक रहेगा कि आप इसको भर, भर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दिया है उम्र सीमा जनरल कैटेगरी वालों के लिए, ठीक है, जनरल में अगर आप हैं लड़का पुरुष वालों के लिए तो 35 वर्ष रखा गया है मैक्सिमम, यानी आपका उम्र जब तक 35 को क्रॉस नहीं करता है तब तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ये नौकरी ले सकते हैं, ठीक है।
एस सी की बात करें तो देखिए एस सी कैटेगरी के लिए जो मैक्सिमम एज रखा गया है वो है 40 वर्ष तक, ठीक है। ओबीसी में देखेंगे, ओबीसी में दोनों दोस्तों बीसी वन बीसी टू दोनों 37 इयर्स रखा गया है। और जनरल और ओबीसी फीमेल महिला अभ्यर्थियों के लिए देखिए जनरल और ओबीसी यानी बीसी वन बीसी टू दोनों महिला कैंडिडेट्स अगर हैं तो मैक्सिमम जो एज रखा गया है वो 38 वर्ष तक आप फॉर्म भर सकते हैं। ये रहा दोस्तों इसका यानी post. शैक्षणिक योग्यता की बात कर दिए, आपको क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, age limit क्या होना चाहिए। अब जो तीसरा चीज है जानना जरूरी है दोस्तों वो है Exam pattern, यानी इस परीक्षा को कैसे पास करके आप नौकरी ले सकते हैं। तो एग्जाम जो होता है दोस्तों इसका ये तीन स्टेज में आपका एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। पहला जो होता है प्रारंभिक परीक्षा जिसको पीटी कहते हैं, ठीक है, प्रिलिमिनरी टेस्ट पीटी। ये एग्जाम जो होता है दोस्तों बिल्कुल क्वालिफाइंग नेचर का होगा। कहने का मतलब है इसको सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। यहाँ पे अगर आप ज़्यादा भी मार्क्स ले आते हैं तो वो आपका फाइनल मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा। और उसके बाद जो दूसरा स्टेज होता है दोस्तों वो होता है मेंस एग्जाम, मुख्य परीक्षा जिसको कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद तीसरा अगर यहाँ पे पास करेंगे तो आप जाएंगे व्यक्तित्व परीक्षण में, यानी इंटरव्यू जिसको कहते हैं, ठीक है। तो कुछ लोग घबरा जाते हैं, इंटरव्यू का नाम सुनते ही वो घबरा जाते हैं। तो मैं बता दूं दोस्तों इंटरव्यू में जो होता है साक्षात्कार, व्यक्तित्व परीक्षण, वो बेसिकली जो होता है वो आपका नॉलेज टेस्ट करने के लिए नहीं होता है, याद रखिएगा। हाँ, कभी कभार होता है कि आपका जैसे ग्रेजुएशन किसी सब्जेक्ट से हुआ हो, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछ लिया गया है, आपका जो नाम है उस नाम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है। तो ये व्यक्तित्व का परीक्षण है, बेसिकली नॉलेज टेस्ट का होता नहीं है। नॉलेज टेस्ट जो होता है दोस्तों वो आपका मेंस एग्जाम में ऑलरेडी चेक कर लिया जाता है, इसीलिए तो वो लिखाता है छह पेपर का एग्जाम होता है यहाँ पे मेंस एग्जाम में। तो छह पेपर को आप क्वालिफाई करेंगे तभी तो जाएंगे इंटरव्यू में। तो छह पेपर अगर आप क्वालिफाई करके गए हैं जिसमें जीके जीएस सारे चीज़ों को, पॉलिटी, इकोनॉमी, इन करंट रिलेशंस की बात करें, इंटरनेशनल रिलेशन, सारा चीज़ को जब क्वालिफाई करके आप जा रहे हैं तो फिर आप में नॉलेज की कमी तो है नहीं, ये तो क्लियर हो जाता है। यानी सिर्फ व्यक्तित्व परीक्षण के लिए वो होता है, उससे घबराने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं प्रारंभिक परीक्षा जो होता है। देखिए प्रारंभिक परीक्षा तो जो होता है दोस्तों ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है, सिर्फ पास करना होता है। इसमें आपका दो पेपर रहेगा। देखिए पहला पेपर जो रहता है आपका वो सामान्य अध्ययन का पेपर रहेगा और दूसरा पेपर जो होता है वो होता है jharkhand gk का। इसमें भी 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी सामान्य अध्ययन में अगर देखेंगे यानी इसमें 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा और jharkhand gk में भी आपको 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए दोनों जो पेपर होता है दोस्तों बेसिकली ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, यानी वस्तुनिष्ठ प्रकार के, एक क्वेश्चन उसके बाद चार ऑप्शंस रहेगा, जो सही आंसर होता है उसको आपको टिक करना होता है, बस इतना ही है, ठीक है। तो यहाँ पे 100 क्वेश्चंस, यहाँ पे भी 100 क्वेश्चंस। समय की बात करें तो इसमें भी दो घंटा मिलेगा और इसमें भी आपको दो घंटा। देखिए दो पेपर जो होता है बेसिकली एग्जाम जो होता है एक ही दिन कंडक्ट होता है दोनों पेपर का। आपको पहला पेपर अगर 10 से 12 के बीच हुआ तो दूसरा पेपर 2 बजे से 4 बजे के बीच होगा, ऐसे ही होता है, यानी आपको एक डेढ़ घंटा दो घंटा का गैप मिलेगा, ठीक है।
अब बात करते हैं इसमें जो क्वेश्चंस पूछा जाएगा, देखिए इसमें हर एक क्वेश्चंस में जो मार्क्स मिलता है सौ क्वेश्चन दो दो नंबर, यानी प्रत्येक क्वेश्चन में दो नंबर, यानी अगर देखा जाए फुल मार्क्स तो ये है टू हंड्रेड, ठीक है। और ये भी same as it is same रहता है, ये भी 200 नंबर का फुल मार्क्स का होता है। और इसमें जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों, बेसिकली इन्हीं टॉपिक से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें भारतीय इतिहास की बात करें तो देखिए यहाँ पे भारतीय इतिहास, राज्य व्यवस्था एवं शासन यानी पॉलिटी की बात हो गया, इकोनॉमी हो गया, फिर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी से क्वेश्चन पूछा जाएगा, jharkhand gk, देखिए jharkhand gk के इस पार्ट को अगर आप नहीं भी पढ़ते हैं तो भी कोई इश्यू नहीं है, क्योंकि यहाँ से आप बेसिकली पूरा jharkhand gk को कवर कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे वहां से तैयारी करेंगे तो ये वाला पोर्शन आपका आसानी से बन जाएगा जो क्वेश्चन होता है, ठीक है। और फिर होता है करंट अफेयर्स, ठीक है, तो करंट अफेयर ये रहा आपका पेपर वन। और पेपर टू में देखेंगे यानी जो आपका jharkhand gk वाला, जिसमें झारखंड से रिलेटेड सारे के सारे क्वेश्चंस झारखंड से ही पूछे जाएंगे, जिसमें झारखंड का इतिहास से क्वेश्चंस रहेगा, झारखंड आंदोलन से क्वेश्चन पूछा जाएगा, विशिष्ट पहचान झारखंड के विशिष्ट पहचान से, झारखंड के लोक साहित्य, नृत्य, संगीत, वाद्य यंत्र, दर्शनीय स्थल, आदिवासी संस्कृति से क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये रहा आपका पीटी, यानी इसको आप जब पास कर जाएंगे तब आप जाएंगे मुख्य परीक्षा में। और मुख्य परीक्षा की बात करें तो ये जो होगा दोस्तों, इसमें आपको देखेंगे तो टोटल छह पेपर का एग्जाम होता है इसमें, ठीक है। और यहाँ पे डिस्क्रिप्टिव होगा। डिस्क्रिप्टिव कहने का मतलब है पेन ऑन पेपर में आपको आंसर लिखना होता है, लिमिटेड वर्ड में ही लिखना होता है, बट आपको सब्जेक्टिव होगा, लिखना पड़ेगा। जैसे एकेडमिक एग्जाम में आप देते हैं, टेंथ में, ग्रेजुएशन में दिए होंगे, उसी प्रकार यहाँ पे भी आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। बट ये एग्जाम जो होता है बहुत लिमिटेड वर्ड में आपको अच्छे आंसर लिखना होता है, यानी यहाँ पे देखेंगे तो आंसर राइटिंग के ऊपर डिपेंड करता है। राइटिंग कहने का मतलब ये नहीं कि आपका राइटिंग बहुत अच्छा है और पता चला आप क्वेश्चंस को लिख नहीं पा रहे हैं ठीक से, मतलब समरी करके अच्छे से, ठीक है। तो ये छः पेपर का होता है। और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे जो फुल मार्क्स होता है दोस्तों, यानी मेंस एग्जाम जो होता है वो होता है 1050 नंबर का आपको फुल एग्जाम होता है, दस एक हज़ार पचास, याद रखिएगा। ये फुल मार्क्स का क्वेश्चंस होगा एक एक पेपर का। और यहाँ पे जो इंटरव्यू होता है ये होता है 100 नंबर का, ठीक है। इंटरव्यू हो गया आपका 100 नंबर का, यानी कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो दस सौ पचास, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ पचास का हो गया आपका मेरिट। मेरिट इसी में आना है दोस्तों, ठीक है। मेरिट के लिए जो ज़्यादा जरूरी है वो 1150 नंबर में आपका मेरिट बनेगा, ठीक है। और ज़्यादातर देखेंगे 1150 यानी फाइनल अगर देखेंगे कटअप भी देख लेंगे, अभी प्रीवियस का एग्जाम का कटअप भी दिया था, तो आप देखेंगे कि 50 परसेंट, fifty five, sixty, more than अगर खूब बहुत ज़्यादा हो गया तो 60 परसेंट, मतलब 50 टू 60 परसेंट में रिजल्ट आ जाता है।
अगर आप 50 से 60 परसेंट इसमें से ले आए हैं तो आपका रिजल्ट पुरजोर संभावना है कि आप रिजल्ट में आएंगे, यानी मेरिट में आप आ जाएंगे। ठीक है, तो ये रहा दोस्तों JPSC Exam के प्रिपरेशंस के बारे में बताएं। एक अलग से वीडियो हम बता देंगे दोस्तों जिसमें प्रिलिमिनरी एग्जाम की बात करें, यानी इसको कैसे क्रैक किया जा सकता है। ठीक है, कैसे क्रैक करें, कौन-कौन से बुक पढ़ें और किन सोर्स से। ऑनलाइन भी कुछ लोग स्टडी करते हैं, बट ऑनलाइन का बढ़िया सोर्स कहाँ से हो और उससे पढ़ाई करें ताकि कम से कम समय में ये आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छा हो जाए और आप आसानी से क्रैक करके मेंस एग्जाम में चले जाएं। ठीक है, तो आगे मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपका पीटी का भी बता दूंगा कि कौन-कौन से किताब आपको पढ़ना चाहिए, किन टॉपिक से पढ़ना चाहिए और क्या छोड़ना चाहिए। ज़्यादातर लोग कंफ्यूज इसी चीज़ को रहते हैं, उनको लगता है कि हमको पढ़ना है, पढ़ना है मतलब सब पढ़ना है। ठीक है, तो लेकिन यहाँ पे क्या होता है, जब भी आप सिविल सर्विस की एग्जाम की तैयारी करेंगे तो हमेशा इस बात का ध्यान रखिएगा कि पढ़ने से ज़्यादा आपको छोड़ने पे भी ध्यान रखना पड़ेगा, यानी आपको क्या नहीं पढ़ना है। जिस दिन उस चीज़ को आप साइड कर देंगे, यानी आपका ट्रैक एकदम क्लियर हो जाएगा, आप सही ट्रैक पे चलने की शुरुआत कर देंगे। कुछ लोग जो अननेसेसरी चीज़ें भी पढ़ने शुरुआत कर देते हैं, उससे क्या होता है, टाइम भी वेस्ट होता है और एक अननेसेसरी चीज़ को आप मेमोरी में आप फीड करते हैं। ठीक है, तो वैसे चीज़ों की जरूरत नहीं है। आपको एग्जाम क्रैक कर रहा है, न कि आपको विद्वान बनना है। इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा, आपको एक अधिकारी बनना है, आपको विद्वान नहीं बनना है कि हर सब्जेक्ट का आपके पास नॉलेज होने की जरूरत है। ठीक है, नॉलेज आपको विद्वान नहीं बनना, आपको अधिकारी बनना है। तो एग्जाम जब क्रैक करना है तो पर्पस आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि एग्जाम के पर्पस के हिसाब से ही प्रिपरेशन करें, तो ही वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर और एफिशिएंसी भी रहेगा, अच्छा रिजल्ट भी आएगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो और ये जानकारी आप सभी को अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर लीजिएगा। और आगे दोस्तों मैं इन इस सब जेपीएससी रिलेटेड सारे टॉपिक्स वाइज वीडियोस भी लेकर आऊंगा आप सभी के लिए। Thank you.